मूक्स के इस प्रस्तुत पाठ्यक्रम में आप सभी जिज्ञासुओं का हार्दिक स्वागत है। प्राचीन न्यायस्य आधारः इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत आपने विभिन्न विषयों को अभी तक पढ़ा है। जो महर्षि गौतम ने जिन षोडश पदार्थों का निर्वचन किया है, उनमें से पंद्रह पदार्थों को आपने अभी तक अवश्य पढ़ लिया होगा। और अब जो षोडश पदार्थ है, सोलहवां पदार्थ है, जो निग्रह स्थान के रूप में है, जिसके बारे में आपने पूर्व के प्रथम व्याख्यान और द्वितीय व्याख्यान में निग्रह स्थान का लक्षण, निग्रह स्थान का प्रयोजन, निग्रह स्थान के भेद और जो शुरू के भेद हैं निग्रह स्थान के, उनको आपने पूर्व पाठ्यक्रम में पढ़ा है। पुनरुक्त निग्रह स्थान तक के निग्रह स्थानों को आपने पूर्व के पाठ्यांशों में पढ़ा। अब प्रस्तुत पाठ्यांश के अंतर्गत अननुभाषणम से निग्रह स्थान से आरंभ करके हेत्वाभास पर्यंत जो निग्रह स्थान हैं, इनके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। जैसा कि मैं आपको पूर्व के पाठ्यक्रमों में, पूर्व के व्याख्यानों में पहले अवगत करा चुका हूँ कि निग्रह स्थान का जो मूल प्रयोजन है वो वादी को परास्त करना, वादी को पराजित करना है, वादी को निग्रहित करना है, जैसा कि निग्रह स्थान के शब्द से ही अभिव्यक्त हो रहा है। आज हम जिस निग्रह स्थान के बारे में चर्चा कर रहे हैं वह निग्रह स्थान है अननुभाषणम निग्रह स्थानम। अननुभाषणम नाम का यह जो निग्रह स्थान है, इसका लक्षण महर्षि गौतम ने सूत्र के माध्यम से बहुत अच्छे से स्पष्ट किया है। विज्ञातस्य परिषदा त्रिरभिहितस्यापि अप्रत्युच्चारणम अननुभाषणम। अर्थात वादी के द्वारा जो पक्ष प्रस्तुत किया गया उसको प्रतिवादी के द्वारा तीन बार कहे जाने पर भी और परिषद के द्वारा विज्ञात कराए जाने पर भी, सभा के द्वारा विज्ञात कराए जाने पर और प्रतिवादी के द्वारा तीन बार विज्ञात कराए जाने पर भी जो अप्रत्युच्चारणम है वह अननुभाषणम, वह अननुभाषणम नाम का निग्रह स्थान है। प्रतिवादिना त्रिरभिहितस्य परिषदा च विज्ञातस्य वाक्यार्थस्य यद अप्रत्युच्चारणम तद अननुभाषणम नामकम निग्रह स्थानम। और यह अननुभाषण नाम का जो निग्रह स्थान है यह पर, वादी को परास्त करने के लिए प्रतिवादी के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। इसके बाद का जो अग्रिम निग्रह स्थान है वह है अज्ञान निग्रह स्थानम। अज्ञान नामक जो यह निग्रह स्थान है, इस निग्रह स्थान का लक्षण महर्षि गौतम ने अविज्ञातम चाज्ञानम इस प्रकार से किया है। अविज्ञातम चाज्ञानम अर्थात अज्ञान ही जो है निग्रह स्थान, जो अविज्ञात है वह अज्ञान नाम का निग्रह स्थान है। परिषदा प्रतिवादिना च त्रिरभिहितस्यापि यद अविज्ञानम तदज्ञानम नाम निग्रह स्थानम। वादी ने जिस पक्ष को प्रस्तुत किया है उस पक्ष का खंडन करने के लिए प्रतिवादी ने किसी ऐसे पक्ष को प्रस्तुत किया जिसको तीन बार प्रतिवादी ने कहा और सभा ने भी प्रतिबोध कराया, लेकिन ऐसी स्थिति में यदि वादी उसको नहीं समझता है, वादी के द्वारा वह अज्ञात रहता है, अविज्ञात रहता है, तो ऐसा जो निग्रह स्थान होता है उसे अज्ञान नामक निग्रह स्थान कहते हैं। अग्रिम जो निग्रह स्थान है जिसकी चर्चा महर्षि गौतम ने अप्रतिभा नाम के निग्रह स्थान के रूप में किया है। अप्रतिभा नाम का जो निग्रह स्थान है उसका लक्षण करते हुए महर्षि गौतम ने लिखा, उत्तरस्य अप्रतिपत्ति ही अप्रतिभा, जो कि बहुत स्पष्ट रूप से समझ में आ रहा है कि उत्तरस्य अप्रतिपत्ति ही, उत्तर का ज्ञान ना होना, उत्तरस्य अब उत्तर देने का ज्ञान ना होना, यह अप्रतिभा नाम का निग्रह स्थान है। परपक्ष खंडनस्य अप्रतिपत्ति ही अज्ञानम एवं अप्रतिभा निग्रह स्थानम भवति। अर्थात वादी ने जिस पक्ष का उपस्थापन किया है उस पक्ष का उपस्थापन करने, खंडन करने के लिए प्रतिवादी ने जो पक्ष उपस्थापित किया, यदि उस प्रतिवादी के पर पक्ष का खंडन करने में वादी समर्थ नहीं होता, पर पक्ष के खंडन का वादी को ज्ञान नहीं होता, अप्रतिपत्ति है यदि उसे अज्ञान है, तो वह अप्रतिभा नाम का निग्रह स्थान होगा। क्योंकि यह अत्यंत आवश्यक है कि जब हम प्रतिवादी के पक्ष को पहले समझेंगे, समझने के बाद हम प्रतिवादी के पक्ष का खंडन करेंगे। अगर हम प्रतिवादी के पक्ष को समझ नहीं पा रहे हैं और हम प्रतिवादी का पक्ष खंडित करने में समर्थ नहीं हैं, तो वो अप्रतिभा नाम का निग्रह स्थान होता है। इसके आगे जो निग्रह स्थान है विक्षेप नाम का निग्रह स्थान है। उसका लक्षण कार्यव्यासंगात कथा विच्छेदो विक्षेपः। केनापि कार्य व्याजेन यदा कथायाः विच्छेदः विरामः क्रियते तदा विक्षेप नामकं निग्रहस्थानं भवति। कोई वाद चर्चा के प्रसंग में किसी कार्य के बहाने, किसी कार्य के व्याज से जब हम चर्चा का विराम कर देते हैं, जब हम चर्चा से विमुख हो जाते हैं, ऐसी स्थिति में विक्षेप नाम का निग्रह स्थान होता है। कथा विच्छेदो विक्षेपः, कथा को, वाद को जो रोके, वाद का जो व्यवधान बने, ऐसे को, ऐसे तथ्य को विक्षेप नाम के निग्रह स्थान से जानते हैं। कार्य विशेषम अधिकृत्य कथा भंगः विक्षेपः।
किसी कार्य विशेष का आ, को प्रदर्शित करके यदि हम कथा का भंग करते हैं, कथा का विराम करते हैं, तो वह विक्षेप नाम का निग्रह स्थान होता है। इसके बाद जो निग्रह स्थान है वह मतानुज्ञा नामकम निग्रह स्थानम। मतानुज्ञा यह जो निग्रह स्थान है, इसकी चर्चा महर्षि गौतम ने स्वपक्षे दोषाम अभ्युपगमात परपक्षे दोष प्रसंगे मतानुज्ञा। स्वपक्षे माने अपने पक्ष में दोषाभ्युपगमात, जब हम वादी ने किसी पक्ष का उपस्थापन किया है, उसका खंडन करने के लिए प्रतिवादी ने प्रतिवादी ने जो पक्ष उपस्थापित किया, उस प्रतिवादी के पक्ष को समझकर, उस प्रतिवादी के पक्ष को ध्यान में रख करके वादी जब अपने पक्ष में दोष को स्वीकार कर लेता है, दोषाभ्युपगमात, अपने पक्ष में दोष को स्वीकार करके पर पक्षे दोष प्रसंगो, पर पक्ष के द्वारा अपने पक्ष में लगाए गए दोष को स्वीकार करना मतानुज्ञा है, मतानुज्ञा नाम का निग्रह स्थान है। स्वपक्षे परेण प्रदर्शितम दोषम अभ्युपगम्य, यह परपक्षे दोष प्रसंगः दोष प्रदर्शनम मतानुज्ञा निग्रह स्थानम। अपने पक्ष में दूसरे के द्वारा प्रदर्शित दोष को स्वीकार करके जो पर पक्ष में दोष का प्रदर्शन करता है, वह मतानुज्ञा नाम का निग्रह स्थान होता है। इसके बाद का जो निग्रह स्थान है पर्यनुयोज्योपेक्षणम निग्रह स्थानम। निग्रह स्थान प्राप्तस्य अनिग्रह पर्यनुयो पर्यनुयोज्योपेक्षणम, अर्थात जो निग्रह स्थान को प्राप्त हो गया है उसे पुनः निग्रहित करने का नहीं किया जाना चाहिए। पराजयम प्राप्तस्य, जो पराजय को प्राप्त हो चुका है, जो निगृहीत हो चुका है, उसको प्रतिवादिनः निग्रह स्थान प्राप्ते अकथनम, प्रतिवादी के द्वारा तुम निग्रह स्थान को प्राप्त हो गए हो ऐसा कहना परयन योज्योपेक्षणम नाम का निग्रह स्थान होता है। इसलिए यह जो निग्रह स्थान है यह वादी को, वादी इससे निगृहीत होता है। अग्रिम जो निग्रह स्थान है वह है निरनुयोज्यानुयोग निग्रह स्थानम। यह जो निरनुयोज्यानुयोग निग्रह स्थान है, यह इसका लक्षण महर्षि गौतम ने सूत्र के माध्यम से इस प्रकार स्पष्ट किया है। अनिग्रह स्थाने निग्रह स्थानाभियोगो निरनुयोज्यानुयोगः। जहाँ निग्रह स्थान की स्थिति नहीं है वहाँ निग्रह स्थान की स्थिति को पैदा करना, उसे कहते हैं निरनुयोज्यानुयोग निग्रह स्थानम।
निग्रह स्थान प्राप्तेरभावे निग्रह स्थान प्राप्ति कथनम एवं निरनुयोज्यानुयोगो नाम निग्रह स्थानम। अर्थात वादी ने जिस पक्ष को प्रस्तुत किया है, प्रतिवादी ने अपने पक्ष के द्वारा उसका खंडन तो करने का प्रयत्न करते हुए वादी को निगृहित किया है, ऐसा वह मानता है, जबकि वादी निगृहित नहीं हुआ। जो निग्रह स्थान को प्राप्त नहीं हुआ उसे निग्रह स्थान का आरोप लगाना, जो निग्रह स्थान को प्राप्त नहीं है उसे निग्रह स्थान की आपत्ति देना उसके बारे में, वह निरनुयोज्यानुयोग नाम का निग्रह स्थान है, जो कि निग्रह स्थान जो वादी को परास्त करता है, वादी जिससे पराजित होता है। और इसके बाद का जो निग्रह स्थान है वह अपसिद्धांत नाम का निग्रह स्थान है। सिद्धांतम अभ्युपेत्य अनियमात कथा प्रसंगे अपसिद्धांतः। अपसिद्धांत नाम का जो यह निग्रह स्थान है, कमपि सिद्धांतम स्वीकृत तादृश सिद्धांत विरुद्धो यह कथा प्रसंग सो अपसिद्धांता। किसी सिद्धांत विशेष को स्वीकार करके उसके विरुद्ध जो सिद्धांत है उसकी चर्चा करना अपसिद्धांत नाम का निग्रह स्थान है। और अंतिम जो निग्रह स्थान है वह हेत्वाभास नाम का निग्रह स्थान है। हेत्वाभास यह जो निग्रह स्थान है इसको आपने पूर्व में के व्याख्यान में अवश्य पढ़ा होगा। और यह हेत्वाभास जो निग्रह स्थान है इसके बारे में यह भी पराजय का हेतुभूत है, अर्थात जो हेत्वाभास है इस निग्रह स्थान को जो प्राप्त होगा वह पराजित होगा। यह जो निग्रह स्थान है वह पूर्व पूर्व के हेत्वाभास का ही यह भी निग्रह स्थान है। पूर्व के हेत्वाभास में जो कि पदार्थ के रूप में परिगणित है और यहाँ पर वह जो निग्रह स्थान में अंतिम निग्रह स्थान के रूप में परिगणित है, दोनों में कोई अंतर नहीं है। इस प्रकार हम इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत सभी निग्रह स्थानों को पीछे के तीन व्याख्यानों के माध्यम से हमने इन निग्रह स्थानों को पढ़ा है। और क्योंकि यह अत्यंत संक्षेप में विषय प्रस्तुत किया जा रहा है इसलिए इनका केवल संकेतक ग्रह आपको कराया गया है। विस्तार से अध्ययन करने के लिए पुनः इसका बार-बार अध्ययन करेंगे तो निश्चय रूप से आप इसको समग्रता में समझ सकेंगे। धन्यवाद।